प्रधान मंत्री नरींद्रिम मुदी ने मन की बात कारिक्रम में देश वाशियों के साथ अपने विचार किये साजा भारतीय संस्क्रिती के संद्रक्षन और संवर्धन के साथ ही स्वच्छता और वेस्ट टू बैस्ट के श्वेत्र में रोल मॉडल बनने का दिया संदेश ओशदी गुनवर्ता विनियवन और प्रवर्तन पर दो दिवसिय चिंतन शिवर आत्ते ते लंगाना में हो रहा है शुरू केंद्रिय स्वास्त्र मंत्री मनसुक बंडविया कर रहे हैं शिवर की अध्यक्षता राजपाल कल्राज मिश्र ने बीकानेर में क्राफ्ट मेली और सांस्रितिक केंद्रों के आंगन का किया उध्खाटन लोकवाद्यों की स्वम दुर्ध्वनियों और रोक गीतों का रास्रंग और रस्की त्रिवेनी का उठाया लुद्ध जैपुर के सांगनेर में 6.93 करोर रुपए की लागत से बनेगा नया राज के कन्या महवध्याले राज्यसरकार ने बज़त को दी स्विकृती प्रदेश के ग्यारा जिलों में तृतिय श्रेनी शिक्षत भरती परिक्षा जारी पहले दिन कल पेपर लिग को लेकर दिन भर चली अफवा पुलिस ने जोतबुर में दलाल गिरों को पकड़ा जैपर सहीत राज्यों के अन्य अस्थानों पर भी हुई संदिक्दों की किरफ्तारी नमस्कार दूरदर्शन समाचारों में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत मैं हूँ आपके साथ मीखा चली खबरों का सिलसला शुरू करते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मूदी ने आज मन की बात कारिक्रम के जरिये देश वाश्यों के साथ भारतिये खेलों, खिलोनों, रोली और रंगोली के माध्यम से विभिन प्रतियोगिताओं के अलावा सूचना और प्रद्योगिकी के विकास सहित विभिन विशय पर लोगों का आहवान किया कीवे जन बागिदारी से ऐसे कारिक्रमों को जन आंधोनन बनाए प्रद्धान मंत्री ने इस संजीवनी एप के माध्यम से टेली कंसल्टेशन और यूपी आई एप से लें देन के प्रोचाहन को भी बात की प्रद्धान मंत्री ने देश के विभिन प्रांतों की रंग विरंगी संस्कृती लोग कला को और कलाकारों का स्वरन करते हुए इनके संद्रक्षन और संबर्धन की भी बात कही उन्होंने सच्चता के साथ वेस्ट टू बैस्ट का संद्रेश देते हुए इस शित्र में रोल मॉडल बनने का भी अहवान किया मेरे प्यारे देश्वासियों नमस्कार मन की बात के इस 98 एपिसोड में आप सभी के साथ जूड़कर मुझे बहुत खुशी हो रही है सेंचूरी के तरफ बढ़ते इस सफर में मन की बात को आप सभी ने जन भागिदारी के अभीविक्ति का अध्धूत प्लेट्फरम बना दिया है हर महिने लाखो संद्रेशों में कितने ही लोगों के मन की बात मुझ तक पहुंसती है आप अपने मन की शक्ति तो जानते ही है वैसे ही समाज की शक्ति से कैसे देश की शक्ति बढ़ती है लिए हमने मन की बात के अलग-अलग एपिसोड में देखा है समझा है और मैंने अनुबव किया है स्विकार है मुझे वो दिन याद है जब हमने मन की बात में भारत के पारमपारी खेलों को प्रोसान की बात की थी तूरंत उस में देश में एक लहर से उड़ गई भारतिये खेलों के जुड़ने की इन में रमने की इने सीखने की मन की बात में जब भारतिये खेलोनों की बात हुई तो देश के लोगोंने इसे भी हाथो हाथ बढ़ावा दे दिया अब तो भारती खिलोना का इतना क्रेज हो गया है कि विदेशों में भी इनकी डिवान बहुत बढ़ रही है जब मन की बात में हमने स्टोरी टेलिंग की भारती विधाओं पर बात की तो इनकी प्रसिद्धी भी दूर दूर तक पहुँच गई। लोग जादा से जादा भारतिये स्टोरी टेलिंग की विधाओं की तरफ आकरशित होने लगे। इस भरके साथ सो से अधिक जीलों के पांच लाग से अधिक लोगों ने बढ़ चड़कर के इसमें हिस्सा लिया है। बच्चे, बड़े, गुजूर सभी ने इसमें बढ़ चड़कर भागीदारी की और बिच्से अधिक भाशाओं में अपनी एंट्रिस बेजी है। इन कंपेटिशन्स में भाग लेने वाले सभी पतिभाग्यों को मेरी और से बहुत बहुत बढ़ाई है। आप पैसे हर कोई अपने आप में एक चेंपियन है, कला साधक है। आप सभी ने यह दिखाया है कि अपने देश की विविदता और संस्कृति के लिए आपके रदे में कितना फ्रेम है। साथियों, आज इस मोके पर मुझे लता मंगेश कर जी, लता दिदी की याद आना बहुत स्वाभाविक है, क्योंकि जब ये प्रतियोगीता प्रारम हुई थी, उद्दन लता दिदी ने ट्वीट करके देश वास्यों से आगरह किया था, कि बेश पर्था में जुरूर की हो, शहनाई की हो, उस्ताद बिस्मिल्ला खान जी की हो, तो स्वाभाविक है, कि मेरा ध्यान उस तरब जाएगा ही, कुछ दिन पहले उस्ताद बिस्मिल्ला खान युवा पुरसकार दिये गए, ये पुरसकार मुझीक और पर्फर्मिंग आर्ट्स के ख्षेतर में उभर रहे, प्रतिभाशाली कलारकारों को दिये जाते हैं, मेरे प्यारे देशवासियों, तेजी से आगे बढ़ते हमारे देश में, डिजिटल इंडिया की ताकत कौने कौने में दिख रही है, डिजिटल इंडिया की शक्ति को घर घर पहुंचाने में, अलग-अलग एप्स की बड़ी भूमिक आप होती है, ऐसा ही एक एप है, इस संजीवनी, इस एप से टैली कंसल्टेशन, यानि दूर बैठे, वीडियो कांफरेंस के माद्यम से, डॉक्टर से अपनी बिमारी के बारे में सलहा कर सकते हैं, इस एप का उप्योग करके, अब तक टैली कंसल्टेशन क करने वालों के संख्या, दस करोड के आंकडे को पार कर ली है, आप कलपना कर सकते हैं, वीडियो कांफरेंस के माद्यम से, दस करोड कंसल्टेशन, मरीश और डॉक्टर के साथ अध्भूत नाता, ये बहुत बड़ी एच्विमेंट है, इस उपलब्दी के लिए, मैं सभी दॉक्टरों और इस सुविधा का लाब उठाने वाले मरीशों को बहुत बहुत बधाई देता हूं, भारत के लोगों ने तकनीक को कैसे अपने जीवन का हिस्सा बनाया है, ये इसका जीता जाकता उधारन है, हमने देखा है कि कोरोना के काल में, इस संजीवनी एप इसके जरिये पहली कंसल्टेशन लोगों के लिए एक बड़ा वरदान साबित हुआ है। हैदराबाद में आयुजित दवा, गुणवत्ता, वीडियमन और प्रवर्तन विशय पर दो दिवसिये चिंतन शिविर में आज सुबह योग सत्र का आयुजिन किया गया। देश में दवाओं की गुणवत्ता और प्रवर्तन से संबंधित नीतियों और कारिक्रमों की प्रक्रियाओं और क्रियानवेन की समीक्षा करना है। जिसमें घरेलू और निर्यात बाजारों से दवाओं और सौंदेर प्रसाधनों और चिकित्सा उपकरनों की गुणवत्ता में विश्वास। भारतिये फार्माकोपिया और इसके मानकों का पालन और राश्ट्रिये नियामकों की किशमता निर्माण श्रामिल है। इसके साथ है चिंतन शिर्माण राजपाल कलराज मिश्र ने कलभी का नेर में राश्ट्रिये सांस्कृतिक मोहतसव के तहत आयोजित क्राफ्ट मेले का उधखाटन किया। इस अफसर पर उन्होंने केंद्रिये संस्कृति मंत्राले के अधीन कारिरत संस्कृतिक क्रेंदों के आंगन का भी तीप प्रजुलेत कर उधखाटन किया। कारिक्रम में उन्होंने लोक वाद्धों की स्वा मधुर्ध हने और लोक कीतों की रासरंग और रस की प्रिवेनिका लोग उठाया कारिक्रम में केंद्री राज्य मंत्री अर्जिन राम, मेखवाल सहीद अन्य, जन प्रतनियो और गंडमानने लोगों ने भी शिरकत की हमारे सेवन कल्चरल जोन हैं, उसे जुड़े में, करीब एक हजार के आसपास कलाकार जो हैं, वो आजचुके हैं और आप देखें बहुत सुन्दर परफॉर्मेंस वो देने बाद है एक गोरो और एक संस्कृति है, हमारा गोरो और हमारी संस्कृति है देखिए संस्कृति का सरंक्षन होना चीए, विरासत का सरंक्षन होना चीए, यह हमारी सरकार का उदेश्य है राश्टि संस्कृति महोटसब का बीकानेर में करने जा रहे हैं, जिसका उद्घाटन 27 फरवरी को मामेम राश्पृती जी करेंगी और इसमें करीब 1000 कलाकार जो देश भर के, जो आर्ट, आर्टिस भी हैं, आर्टिसन्स भी हैं, यह वहां यहां इकटा हो रहे हैं और यह जो पूरा सौजन्य है, यह सातों हमारे जो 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 कल्चर सेंटर्स हैं, उनको सात सम्मिलित करके यह किया जाता है इस आर्टिसम की खासियती है कि पहली बार यह राजस्तान में किया जा रहा है, और करीब आठ जो हमारे पदमिश्री हैं, वो यहां पर अपनी कला का प्रदर्शन करने जा रहे हैं इनवार्ट शुरुआत जो है राजस्तान के पदमिश्री अनवर खान जी करेंगे और इसमें हम ना केवल लोक संगीत, शासी संगीत, आधुनिक संगीत, मतलब हर तरह के जो हमारे कला विधियां हैं, उनको हम यहां पर एक स्थान लेते हैं तो इसमें आपका आर्ट कैम भी है, आपका एक एक एकसी अनवर जैस्जी इन लगरा हें, जो अनसंग हीरोज आफ राजस्तान के ऊपर हैं बच्पन से जो पुद्धन मुंतरी का जो सपना है जो एक साथ में मिलें, मिलना और आप इसमी जोन इक साथ में देखना सभी स्टेट के साथ एक साथ में मीलना, सभी को देखना ठीक है, बहुत अच्छी होता है क्योंकि भारतिय संस्क्रती कैसी संस्क्रती है, जिसमें जनाना परकार की लोग हैं और अपने अलग-अलग संस्क्रतियां से जुड़े वे हैं और आज बिकानिस्तान में सारी भारत की संस्क्रतियां आईए, तो हम गवर्वानटी भी मंहसूस करते हैं आप पूरा करेंगी राज़पाल कलराज मिश्री ने कहा है कि दिक्षान्त समारो विद्यार्थियों के लिए नए जीवन की शिरवात है। विद्यार्थियों को उपाधियां प्रदान की गए। 6.93 करोड रुपए की लागच से होगा, यह माविद्याले सांगानेर शेत्र के टौक रोड स्थित बांबला पुलिया के पास बनेगा, सरकार ने दौसा जिले के लालसोट स्थित समेल गाउं में मोरेल लदी पर 22.80 करोड रुपए की लागच से बने वाले एनिकट के लिए भी वित्य स्विक्रती प्रदान की है, मोटे अनाज के उत्बादन को भड़ावा देने और इसकी फसलों की पैदावार बहतर करने के लिए उत्तेशे से बूंदी में क्रिशी विज्यान केंद्र द्वारा मोटा अनाज प्रसंस्करन प्रसिक्षन का आयोजन किया गया, प् के क्रम में आयोजित इस प्रसिक्षन में प्रसिक्षन आर्थियों को मोटे अनाज से बनने वाले उत्पाद जैसे केक, बिस्किट, मत्री, आदी के निर्मान का प्रसिक्षन भी दिया गया उसी के तहित आज क्रिशिवी ग्यान के इंद पर एक डीवेसी प्रोग्राम हम जो अप्रसिक्षन फंक्षन रीज है, आंगरमारी काड़िये करता है, सेल पहल ग्रूप से जो जुड़े हैं, मेला हैं, ग्रूप हैं, उनको यहां बुला के उनको बाजरा है, या नने जो मो बना सकते हैं, यह क्या-क्या प्रोड़क्ट बनाके, उत्पाद बनाके, उनको हम अपने दिन प्रती दिन के आहार में उप्योग लेके इसका कंजप्षन बढ़ाएं, और स्वास्त के प्रती जाग रूप रहे हैं, जैसा कि हम अनाज खा रहे हैं, गेंग खा रहे हैं, उस जैसे जैसे इसका उत्पादन बढएगा, गांग बढ़ेगा, तो निशित रूप से इसका उत्पादन बढ़एगा, उत्पादन बढ़ेगा, लोगों में जाग रुपता आएगी, मोटा एनाज को खाने के प्रती और इसका वेलूडेट करने के लिए, आये भी जब इसका उत्वादन बढ़ेगा और इसके कई सारे वेल्यूडेट प्रड़क्त तैयार होंगे और वो मार्केट में आएंगे तो उनकी वेल्यू बढ़ेगी पारेश सरकार ने इस वर्ष को इंटरनेशनल येर ओफ मिलट का वर्ष कुशित किया है जिसमें जो मोटे अनाज हैं जवार बाजरा कोदो रागी सामा ये सबी जो हैं मोटे अनाजों में गिरे जा रहे और हम यहां पे चुकि हाडोती में जवार की पैदावार कुछ है तो ह हम जवार और बाजरा की तो हम आज यहां पे प्रसंसकरण का जो ट्रेनिंग है वो हमने हायोजित की है जेसी आई उर्जा के संयुक्त तत्वादन से तो आज हम इनको बाजरा से जो जो प्रडेक्ट्स बनते हैं वो बनाना सिखा रहे हैं प्रैक्टिकली और आगामी दिनो बनानी हम इनको सिखा रहे हैं ताकि यह अपने उध्धमी तयार हो सके और आगे इनको अपना आए के जो साधन है वो इससे भून सके मैंने यहां पर पाजरे का केक और बिस्किट और मठरी सिखाई है उन सब महीं महीं लहों को इसके लिए मैं कमला जी को भी धन्यवाद मुझे बताया और और कहा कि यहां मैं यह चीज़ सिखाऊ और इसमें आगे बढ़ू उसके लिए मैं उनको इस्पेशल धन्यवाद दूंगे और मैंने कोशिश भी करी है कि मैंने यहां वाजर का केक मठरी और बिस्क्विट बनाना महीलाओं को सिखाया और उन्हें पसंद हैं बट कि अपने राजस्तान में जो मक्का गें होती है यह मोटे नाज में नहीं आते हैं जवार उसमें आती है और इनसे हम क्या बेनिफिट मिलता है हमको बोडी के अंदे इनमें केल्शम की मातर अची होती है और इनको हम मिक्स करके मल्टी गिन आटा बनाके इनको अपन सब्सक्राइब नहीं को एक मोटो नाजरस अगार का भी बना चाहिं में यह काई नाम है इनकम भी हो चो कोई बना भुचाओ तो भी एच भुचाओ तो खुद को प्रू राजस्तान में 48,000 पदों पर होने वाली तृतिया श्रेणी शिक्षक फरती परिक्षा शुरू हो ग की जा रही है लेवल फर्स्ट में 21,000 पदों पर और लेवल टू में 27,000 पदों पर भरती होनी है परिक्षा की शुरुक्षा विवस्था को लेकर कड़े इंतिजाम किये गए हैं साथी विद्यार्थियों के लिए रोडवेज बसों का भी विवस्था की गई है जो बच्चा मतलब यह सोच के एक्जाम दिया कि अपने को कंट्रोल किया खुद पर वही बच्चा पास होगा बकि ऐसे लग रहा ईजी है पर ईजी है नहीं है यह नहीं है विवस्था ज्यादा एजी टू मॉट्रेट था राजिस्थान से रिलेटेट चीज़ ज्यादा थी और बाकी सब ठीक साइकलोजी काफा असान थी बैसिकली राजिस्तान का G.S और हम यू पी के हैं आ तो भाहर की लोगों के लिए यू पी के लोगो के लिए राजिस्तान का G.S ओजी के भड़ाकी सब तो यजी लगा ऐसा कुछ खास तुईता है त्रित्रिय श्रेणी शिक्षक भरती परिक्षा के बीट चोथपूर में पुलिस ने एक दलाल गिरों को पकड़ा है पुलिस गिरों से पूछताच कर रही है वहीं पुलिस ने त्रित्रिय श्रेणी भरती परिक्षा के पेपर रीक होने के मामले को सिरे से खारिच कर दिया है मामले में पुलिस ने जैपूर पीका ने भरतपूर सहीत अंड्यास्थानों से कई संदिक्दों को भी हिरासत में लिया है कि अधिक्दों की सूचना पर उधेजर्ड मेरिज गार्डन है थाना बनार है वहां पर लगवग उनके सब्ध्यार्थियों को डिकेन किया गया उसकार से चार्ट से पास जो एक और्गनाईज गरू होता है पेपर लीग वाला उन लोädों को डिकेन की आगए उसके पत्त्रफिया जो उनके पास पेपर मिला वाट्य के लuzट्व के पेपर था वो हमने मलान करा लिया है प्त्त्रफिया वह नहीं मिलान बेलान हो रहा अब वो जो उसमें लेप्टॉप लेकर आगे किसी रेस्टी से वाट्टप पर पेपर लिया था और उधर पैसे कर रहे थे उस पेपर की तयारी करा रहे थे यह से अब रिष्ट के सामने आए आगे जैसे जैसे अनों संधान होगा आगे वश्चे वश्चे जो भी चुलाते होगे आपको बता रहे थे राजस्थान महिला अधिकारी एवं करमचारी एकिकरत महासंग के पदाधिकारियों की बैठक चैपुर के सहकार भवन में आयोजित की गई राजमैक्स की अर्थ्यक्ष विजेता चारण की अर्थ्यक्षिता में आयोजित इस बैठक में महिला करमचारीों के विभन मुद्दों और हितों को लेकर चर्चा की गई बैठक में सरकारी महिला नर्सेज के प्रमोशन संबंदी, विसंगतियों और को दोर करने और महिलाओं के लिए पेरियट स्लीव के दौरान सरकारी कार्याले में ही बहतर स्वास्त सुविदा उपलब्द काराने जैसे विभिन मुद्दों पर चर्चा हुई चर्चा में प्रमुक मुद्दा रहा राजस्तान नर्सेज कैडर में फीमेल प्रमोशन में डिस्क्रिमिनेशन से रिलेटिट नर्सेज कैडर के अंदर किसी भी डिपार्टमेंट में इस तरह से नहीं है कि फीमेल और मेल प्रमोशन में प्रमोशन रेशो में में नहीं है और मुद्दे की बात यह है कि जो रिक्रूट्मेंट के समय जो रिक्रूट्मेंट है उसमें 80-20 फीमेल और मेल रेशो रहता है और नर्से सुप्रिटेंट प्रमोशन तक आते आते यह रेशो 60-40 तक ऑन पेपर हो रहा था और अभी जो नई लिस्ट निकली है इन कि महिलाओं को इस तरह से सर्विस में पीछे किया जा रहा है पीरेट स्लीव के लिए भी चर्चा की जा रही थी तो हमारे अस्वोशेशन की यह मांग थी कि पीरेट स्लीव के ज़्यादा हमें जरूरत है कि हमारी वर्क प्लेस पे हमें प्रॉपर बहतर अरेंजमेंट में जिससे हम वर्क प्लेस पर कमफर्टेबल रह सकें। बिन मार्गों से होती हुई तीन मार्च को खाटो शामजी पहुचकर संपन्न होगी। एक तारीक को खाटो दाम पहुचेगी। बंदावन दाम खाटो दाम में। इसमें 700-800 पदियाती शामिल होते हैं। उनके साथ उनके रिस्तिदार वगरा सभी चलते हैं। प्रतिवर्स पैदल शुबा यात्रा निकलती है और खाटो दाम पहुचती है। यह 57 पदियात्रा है। बड़े जोड़ शोड़ से भक्त लोग साल बर इस पदियात्रा का इंतिजार करते हैं। और भावा की जेजेकार करते हुए आनन से खाटो दाम पहुचते हैं। सबसे बड़ी बात ही है कि जेपूर की यह बहुत पुरानी संस्ता और बहुत पुराने जो हैं इसमें कारे करता हैं। वो बड़े जोड़ शोड़ से कारे करते रहते हैं। जैसे अपने घर में परिवार में ब्याव बनता है और जैसे निकासी निकाली जाती है उस तरीके का उच्छा है सब में और सब इतना ज्यादा उच्छा है कि मैं अपने शब्द नहीं मेरे पास बोलने की सब शाम बाबा की कृपा है गिर्राज दरिन की कृपा है और अंत में मुख्य समचार एक बार फिर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात कारिक्रम में देशवाशनों के साथ अपने विचार किये साचा भारतिय संस्कृती के संड्रक्षन और समवर्धन के साथ ही स्वच्छता को वेस्ट टू बेस्ट के शेत्र में रोल मॉडल बनाने का दिया संदेश औशदी गुनवर्ता विनियमन और प्रवर्तन कुपर दो दवसीय चिंतन शिवर आज तेलंगाना में हो रहा है शिरू केंद्रिय स्वास्रमंत्री मंसुक मांडविया कर रहे हैं शिवर की अध्यक्षिता राजपाल कल राज मिश्र ने पीकानेर में क्राफ्ट मेले और सांस्कृतिक केंद्रों के आंगन का किया उत्खाटन लोकवाद्यों की स्वामधुर्ध्वनियों और लोकगीतों की रासरंग और रस की त्रिमेणी का उठाया लुट्व जैपुर के सांगानेर में 6.93 करोड रुपे की लागत से बनेगा नया राजके कन्या महाविध्याले राज्यसरकार ने पजट को दी विक्रिती प्रदेश के 11 जिलों में तृतिया श्रेणी शिक्षग फरती परिक्षा जारी पहले दिन कल पेपर लीक को लेकर दिन भर चली अफवा फुलिस ने जोतपूर में दलाल गिरों को पकड़ा जैपुर सहित राज्य के अन्य अस्थानों पर भी हुई संदिक दों की किरफतार आज के लिए इस बुलिटन में फिलाल इतना ही नमस्कार